नमस्कार फ्रेंड्स, Planet Hub चैनल में आप सभी का फिर से हार्दिक स्वागत है। और इस बार सब्जेक्ट रहेगा Kundli Me Mesh राशि का सूर्य। कुंडली में जिनका भी मेष राशि का सूर्य होगा उनके बारे में बात करेंगे। सूर्य प्लैनेट्स ब्रह्मांड का सबसे बड़ा प्लैनेट्स बोला जाता है, राजा बोला जाता है और उसमें से ही सभी ग्रहों का निर्माण हुआ है। मैंने बहुत से वीडियो में बोला हुआ है आपको। इसलिए सूर्य जिसका मेष राशि का होगा उनके बारे में संक्षिप्त में बात करेंगे, चर्चा करेंगे। सबसे पहले स्वाभिमानी, बहुत ही स्वाभिमान से जीने वाले और हमेशा अपना वजूद रखने वाले, गलत सहेंगे नहीं, गलत करेंगे नहीं। सूर्य जिसका भी मेष राशि का होगा वो व्यक्ति पर्सन हमेशा दयावान रहते हैं, लोगों का भला इच्छने वाले, परिवार कुटुंब को साथ में लेके चलने वाले और बहुत ही मेहनतू रहते हैं। सूर्य जिसका भी मेष राशि का होता है ऐसे व्यक्ति पर्सन की मेहनत बहुत ज़्यादा रहती है। वो सुबह पाँच बजे उठ जाना और जल्दी उठ के काम पे लगना उनका एक बहुत बड़ा ध्येय रहता है। उनको नींद कम आती है और वो काम के अंदर ज़्यादा व्यस्त रहते हैं। तो जिसका भी सूर्य मेष राशि का होगा उनको कभी भी ज़्यादा सोना नहीं चाहिए। अगर आपको आदत है सोने की तो आपको वेकअप समझो छः बजे से लास्ट में लास्ट छः बजे से पहले तो आपको उठ ही जाना चाहिए, क्योंकि कुंडली में सूर्य जिसका सूर्य की बजे साढ़े पाँच, पाँच बजे सूर्य अपना वेकअप हो जाता है, मतलब सूर्य उदय हो जाता है। वो कभी सोता है कभी नहीं सोता। जिसका भी सूर्य मेष राशि का होगा उनको तो पूरा ध्यान रखना पड़ेगा कि उनको बहुत ही सोच समझ के नींद निकालनी पड़ेगी। रात में जल्दी सो जाओ नौ दस बजे करीब और सुबह जल्दी उठ जाना, ये सूर्य का नियम है। अगर इस हिसाब से आप चलोगे तो आपकी कुंडली में जो भी दुर्योग होंगे, जो खराब पॉइंट है, उसका आपको प्लस पॉइंट बनता हुआ नजर आएगा, आपके काम बनते हुए नजर आएंगे। सूर्य जिसका मेष राशि का होता है उनके पिताजी बहुत ही अच्छे और अच्छी पोजीशन पे बैठे रहते हैं, बहुत अच्छा जीवन उन्होंने जिया हुआ है। पिताजी ने, आपका सूर्य मेष राशि का आया हुआ है तो आपके जो पिताजी है उनकी बात कर रहे हैं, तो उन्होंने जीवन अच्छा जिया है और वो कोई अच्छी जगह पे काम किया है, बहुत अच्छे होद्दे पे, जो भी प्राइवेट में काम किया है, गवर्नमेंट में किया है या कोई भी बड़े होद्दे पे किया हुआ। सूर्य जिसका मेष राशि का होता है उनके पिताजी कोई भी जगह पे काम करेंगे लेकिन उनका एक वजूद होगा, उनका एक अलग से नाम होगा। हमने बहुत कुंडलियाँ देखी है, बड़े-बड़े जो राजनेता है, बड़े-बड़े जो पॉलिटिशियन है, बड़े-बड़े जो लेवल पे गवर्नमेंट के अंदर काम करते हैं, उनके पिताजी का सूर्य, उनका सूर्य मेष राशि का है या उनके पिताजी ऐसी जगह पे काम करते हैं या कोई बड़े लेवल में उन्होंने नाम कमाया है। खास करके अच्छा व्यापार बिजनेस करने वाले रहते हैं, साधन संपन्न सुखी रहते हैं। पिताजी की बात हो रही है तो आपके अंदर ये सूर्य है, उन्होंने ऐसा जीवन जिया हुआ है। आपके पिताजी ने जीवन अच्छा जिया तो आपके अंदर सूर्य मेष राशि का आया। इसके लिए आपको धन्यवाद आपके पिताजी को देना चाहिए। इसलिए सूर्य आपका मेष राशि का आया तो इनकी हेल्थ भी अच्छी रहती है, इनकी हेल्थ में कोई इश्यू नहीं आता है, क्योंकि सूर्य खुद प्राण का कारक है। जितनी भी आत्मा है, सूर्य आत्मा का भी कारक है, जितनी भी आत्मा है वो सबका कारक सूर्य है। इसलिए आपका सूर्य मेष राशि का आया हुआ है, जिनका भी बर्थ में सूर्य कुंडली के अंदर मेष राशि का चौदह चार से लेकर पंद्रह पाँच या सोलह पाँच के बीच में जो जन्म हुआ है, उनका सूर्य मेष राशि का आया हुआ है। तो यहाँ आपका सूर्य मेष राशि का है तो आपको सूर्य को जल देना चाहिए, सूर्य को जल अर्पण करना चाहिए। उसके अंदर आपको लाल मिर्ची जो सूखी आती है, जो कड़क जैसी, उसके बीज डालने चाहिए। और सूर्य को अर्घ्य देते समय एक लाल गुलाब या लाल फूल छोटा वाला, उसकी जो पंखड़ी रहती है लाल गुलाब की, वो भी डाल सकते, पूरा लाल गुलाब भी डाल सकते। ओम सूर्याय नमः, ओम ध्रुणी सूर्याय नमः, ओम ध्रुणी सूर्याय नमः, ओम ध्रुणी सूर्याय नमः, ऐसा मंत्र जब आपको 21 बार जल को जैसे आप छोड़ते जाओगे वैसे आपको बोलना है। 21 बार खत्म होना चाहिए, पूरा जल खत्म होने के पहले। तो ये एक बहुत बड़ा आपकी जीवन में प्लस पॉइंट है कि आपका सूर्य मेष राशि का आया है और आप जीवन भी अच्छा ही जियोगे। आप ऐसी जगह पे काम करोगे जहां आपकी चेयर लोगों से अलग होगी। जिसका सूर्य मेष राशि का होता है उनकी चेयर लोगों से अलग होती है, मतलब उनको एक अलग चेयर में बिठाया जाता है, एक अलग रिस्पेक्ट दिया जाता है, एक अलग आपके लिए एक मान मिलता है, आपको रिस्पेक्ट मिलता है, आपकी एक डेजिग्नेशन अलग होती है जिसके हिसाब से आपको इज्जत देनी पड़ती है, रिस्पेक्ट देनी पड़ती है, क्योंकि आपका सूर्य मेष राशि का राजा, आप राजा आदमी हो। जितने भी राजा है, अभी जो प्रिंसेस गुजर गए अपने लंदन के अंदर, उनका भी सूर्य मेष राशि का आया हुआ है। 21 अप्रैल का उनका जन्म था, 1926 या ऐसे कुछ तो भी है, लेकिन 21 अप्रैल का उनका जन्म है, सूर्य उनका मेष राशि का आया है। तो प्रिंसेस राजा बनने के लिए ऐसे ग्रह चाहिए, तब व्यक्ति मतलब सूर्य पहले रखना पड़ेगा। सूर्य आपका कैसा है उसके हिसाब से फिर आगे की बात होगी। इसलिए आपका सूर्य मेष राशि का तो आप लक्की हो, आप बहुत बड़े नसीब वाले हो जो आप सूर्य मेष राशि का। अभी अगर आपके पिताजी हयात है, आपके साथ रह रहे तो आपको उनको रिस्पेक्ट देनी चाहिए, उनके रोज आपको जो भी आपसे बन सके उनके लिए आपको करना चाहिए, क्योंकि आपका सूर्य मेष राशि का आया वो उनकी बदौलत है, क्योंकि उन्होंने अच्छा जीवन जिया। आपने बहुत जगह सुना होगा पूर्वजों ने ऐसा जीवन जिया है, उसकी वजह से आज की औलाद ऐसा जीवन जी रही है, मतलब उनकी पीढ़ी को भुगतना पड़ रहा है। इसलिए आपको आपके पिताजी को धन्यवाद देना चाहिए। जो भी दादा पिताजी आपके अगर हयात है, आपके साथ रहे या आपसे दूर रह रहे, लेकिन आपसे जितना बने उनको रिस्पेक्ट दीजिए, उनकी सेवा कीजिए, वो कहीं जाएगी नहीं। आपकी रिस्पेक्ट, आपकी सेवा, आपका एक रुपया उनको दिया हुआ कहीं भी फेल नहीं जाएगा। ये मेरा आपको वचन है। सूर्य आपका मेष राशि का, आपको जीवन में हमेशा बराबर से आपको गलत सलत में पड़ना नहीं है, गलत सलत चीज़ करनी ही नहीं है। अगर गलत सलत चीज़ करोगे तो राजा गलत करेगा तो उसको भुगतान देना पड़ेगा और वो भुगतान सबसे ख़राब होगा। इसलिए आपको गलत चीज़ों में ऐसे व्यक्ति गलत करते ही नहीं है, गलत ऐबें उनसे दूर रहती है, जैसे सिगरेट पीना, दारू पीना। अगर दारू भी, अगर वाइन या विस्की या जो भी आप पीते हो वो भी हाई ब्रांडेड, चिला चालू नहीं, राजा कोई ऐसी चीज़ें में पड़ेगा नहीं। और आपकी जो दोस्ती यारी ग्रुप सर्कल भी रहेगा वो ऊंची रेंज का रहेगा। इसलिए सूर्य मेष राशि का बहुत बलवान गिना जाता है, इसमें कोई दो राय। अगर साथ में शनि राहु बैठा है तो फिर कुंडली देखनी बन जाती है, या सूर्य केतु साथ में बैठा है, सूर्य केतु साथ में बैठा तो एक वरदान है। अगर सूर्य राहु बैठा है तो यहाँ फिर देखने वाली बात हो जाती है, फिर कुंडली को देखना पड़ेगा, कुंडली को फिर डोलना पड़ेगा, क्या सिस्टम दूसरी उसमें चल रही है। ऐसे और के वीडियो लेके आऊँगा, तब तक के लिए नमस्कार।